आज तुम्हें मैं एक नई बात बताती हूँ।
मैम कौन सी नई बात?
अच्छा ये बताओ कि हमारे शरीर के अंदर में कौन कौन से अंग हैं?
फेफड़े, हार्ट, किडनी,
वेरी गुड और हमारे शरीर के बाहर?
आँख, नाक, मुंह, कान।
वेरी गुड तुम्हें पता है, हमारे शरीर के अंगों के बीच में संपर्क होता है और ये आपसी तालमेल से काम करते हैं। अच्छा ये बताओ प्राची, कभी खाना खाते समय अचानक तुम्हें खांसी आई?
हाँ कई बार।
ऐसा क्यों हुआ?
क्योंकि हमारी श्वसन नली में हमारा खाना अटक गया।
वेरी गुड तो कभी जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं तो हमारा खाना आहार नली में न जाकर सांस नली में अटक जाता है, जिसके कारण हमें तेज़ी से खांसी आती है। चलो, हम इसे एक क्रियाकलाप के द्वारा समझते हैं, ठीक है?
हम्म।
यहाँ पर मेरे हाथ में एक कागज़ की पट्टी है। इस कागज़ की पट्टी को मैं तुम्हारे नाक के पास रखूँगी, ठीक है? तुम्हें सांस लेनी है और सांस छोड़नी है और पट्टी को देखना है कि पट्टी की, पट्टी में कोई परिवर्तन हुआ या नहीं।
हम्म।
अच्छा प्रिया, ये बताओ, जब तुम सांस ले रही हो तो क्या हो रहा है?
ये कागज़ हिल रही है।
तुम्हारे नाक के पास चिपक रहा है और जब जब तुम सांस छोड़ रहे हो तो क्या हो रहा है?
हम्म, ये दूर जा रही है।
कागज़ दूर जा रहा है, ठीक है?
हम्म।
अब हम ये खाते समय करेंगे। तुम्हारे पास एप्पल है, इस एप्पल को तुम्हें खाना है, ठीक है?
हम्म।
और खाते समय हम इस पट्टी को तुम्हारे नाक के पास रखेंगे और देखेंगे कि क्या होता है, ठीक है?
हम्म।
चलो एप्पल खाओ। अभी देख रहे हो तुम, कागज़ थोड़ा थोड़ा हिल रहा है, मतलब बीच में हम सांस ले रहे हैं और छोड़ रहे हैं। अब इस खाने को तुम निगलो। निगलते समय क्या हुआ?
सांस रुक गई।
सांस रुक गई। ये कैसे साबित हुआ? क्योंकि इस का, ये कागज़ नहीं हिला, ठीक है?
हम्म।
तो हमारी आहार नाल और हमारी श्वास नाल नली के बीच में एक वॉल होती है और जब हम सांस लेते हैं तो श्वास नली खुलती है और जब हम भोजन करते हैं तो आहार नली खुलती है।
हम्म।
लेकिन जल्दी जल्दी खाना खाते समय कभी-कभी सांस नली ठीक से बंद नहीं हो पाती, जिससे खाना उसमें अटक जाता है।